हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Ehsan पर। और जैसा कि आपको मालूम है कि बिहार बोर्ड ने इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जामिनेशन 2021 के लिए अपना official Model Paper जारी कर दिया है। और स्टूडेंट्स, इस Model Paper के जारी होने के बाद हमें ये पता चल गया कि इस दफ़ा किस पैटर्न पर क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो स्टूडेंट्स, अगर आपने इस Model Paper में जो भी इंस्ट्रक्शंस गिवन है, अगर आपने उन्हें पढ़ा है तो आपको मालूम होगा कि इस दफ़ा आपके 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, 100 वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जिस जो जिनमें से हर क्वेश्चन एक एक मार्क्स का होगा और आपको सिर्फ 50 क्वेश्चंस के आंसर्स देने हैं। यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस से आपको 50 मार्क्स आ जाएंगे और उसके बाद आपके 30 शॉर्ट आंसर्स क्वेश्चंस भी आएंगे, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न 30 आएंगे जो आपके खंड बो में रहेगा। ये हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होगा, जिनमें से आपको सिर्फ 15 क्वेश्चंस के सवाल जवाब देने हैं। यानी कि 15 क्वेश्चंस और हर क्वेश्चंस 2 मार्क्स का था, तो आपको 30 नंबर शॉर्ट आंसर्स क्वेश्चन से ही आ जाएंगे। और उसके बाद जब आप आगे जाएंगे तो आपको 8 क्वेश्चंस लॉन्ग आंसर्स क्वेश्चंस मिलेंगे। 8 क्वेश्चंस यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों की संख्या 8 होगी, जिनमें से आपको सिर्फ 4 के जवाब देने हैं, यानी कि सिर्फ 4 क्वेश्चन के ही आंसर देने हैं। हर क्वेश्चन 5 मार्क्स का होगा, यानी कि जब आप 4 क्वेश्चन बना लेंगे और हर क्वेश्चन 5 मार्क्स का है, यानी कि 20 मार्क्स, 20 मार्क्स आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न से आ जाएंगे। तो स्टूडेंट्स, आपने देखा कि 50 मार्क्स आपके ऑब्जेक्टिव से, 30 मार्क्स आपके शॉर्ट आंसर्स क्वेश्चन से और 20 मार्क्स आपके लॉन्ग आंसर्स क्वेश्चन से। तो ये था आपका हंड्रेड मार्क्स, हंड्रेड मार्क्स के पेपर में क्वेश्चंस के क्वेश्चंस का डिस्ट्रीब्यूशन। तो स्टूडेंट्स, इस Model Paper में जो भी क्वेश्चंस, जो भी क्वेश्चंस इंक्लूड किया गया है, दिया गया है, ये सारे क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इन क्वेश्चंस का सेम टू सेम आपके फाइनल एग्जामिनेशन में आ जाने का बहुत ज़्यादा चांस है। तो इस क्वेश्चंस को बहुत ही ज़्यादा ध्यान से आप पढ़ें और याद कर लें और उसे लिख लिख कर प्रैक्टिस भी कर लें, ताकि अगर ये सेम क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आ जाता है तो आप बहुत आसानी से इन सारे क्वेश्चंस को हल कर पाए। लेकिन दूसरी बात आप ये भी याद रखें कि पूरी तरह इन्हीं क्वेश्चंस पर ही डिपेंड नहीं रहना है, क्योंकि कोई स्टूडेंट्स इन, इन क्वेश्चन से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस आने के चांसेस हैं, लेकिन आपके बाहर से भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। इसलिए जिस तरह आपकी तैयारी चल रही है वो तैयारी भी करते रहना है और पहले इस, इन क्वेश्चंस को, जो क्वेश्चंस इस, इस Model Paper में दिया गया है उसे पहले कर लेना है, लेकिन अपनी तैयारी भी जारी रखनी है। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के किस क्वेश्चन का कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं और आज के इस Model Paper का पहला क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 1, उन्नीस सौ में 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज किसने की? 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज किसने की? तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Option number D Rakhal Das Banerjee, Rakhal Das Banerjee. Question number two, question number two क्या है? कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो आपका करेक्ट ऑप्शन स्टूडेंट्स कौन सा हो जाएगा? Option number D, option number D William Jones, William Jones. Question number three, Mohenjodaro किस नदी के किनारे स्थित है? मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे स्थित है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number D Sindhu, option number D Sindhu. Question number four, Lothal कहाँ स्थित है? और आपके ऑप्शंस हैं गुजरात, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, पंजाब। तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A Gujarat. Question number five, भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Option number B Alexander Cunningham. Question number six, question number six, Kanishka का राज्यरोहण कब हुआ था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी अठहत्तर ईस्वी। क्वेश्चन नंबर सेवन, अर्थशास्त्र किसने लिखा था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A Kautilya. Question number eight, गुप्तों के काल में कौन चीनी यात्री भारत आया? तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Option number C Fahien. Question number nine, Mahabharat की रचना किस भाषा में हुई है? किस भाषा में हुई है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Option number A Sanskrit. Question number ten, Dhamma की शुरुआत किसने की? धम्म की शुरुआत किसने की? तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Option number B Ashoka. Question number eleven, Mahavir के बचपन का नाम क्या था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Option number B Vardhaman. Question number twelve, Bharat Jain Sangiti कहाँ हुई थी? सॉरी, प्रथम जैन संगीति कहाँ हुई थी? तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Option number A Pataliputra. Question number thirteen, Shwetambar और दिगंबर किस धर्म से संबंधित हैं? तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Option number D Jain. Question number fourteen, स्तूप किस धर्म से संबंधित है? किस धर्म से संबंधित है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी बुद्ध धर्म, यानी कि बौद्ध धर्म। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, सूत सूतपीठ सूत पिटक किस धर्म से संबंधित है? सूत पिटक किस धर्म से संबंधित है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी बौद्ध।
क्वेश्चन नंबर 16, बाबरनामा क्या है? बाबरनामा क्या है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, आत्मकथा। क्वेश्चन नंबर 17, कुतुब मीनार का निर्माण किसने आरंभ किया? किसने आरंभ किया? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C, Qutubuddin Aibak. Question number 18, जिजिया किससे लिया जाता था? जिजिया किससे लिया जाता था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, जिम्मियों से। क्वेश्चन नंबर 19, अंतिम सॉरी अंतिम मुगल सम्राट कौन था? अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number D, Bahadur Shah. Question number 20, दीन इलाही संबंधित है। तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अकबर से। क्वेश्चन नंबर 21, अकबर के काल में राजस्व व्यवस्था किसने नियंत्रण की थी? किसने नियंत्रण सॉरी अकबर के काल में राजस्व व्यवस्था किसके नियंत्रण में थी? तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Option number D, Todarmal. Question number 22, Panipat का द्वितीय युद्ध कब हुआ? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1556। क्वेश्चन नंबर 23, कृष्णदेव राय किस वंश का राजा था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तुलुव वंश। क्वेश्चन 24, निकोलो कोंटी किस शासक के कार्यकाल में आया था? किस शासक के कार्यकाल में आया था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, देवराज प्रथम। क्वेश्चन नंबर 25, किस राज्य को हम्पी के नाम से भी जाना जाता था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number D, Vijayanagar. Question number 26, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A, Hampi. Question 27, Delhi सल्तनत की स्थापना कब हुई थी? दिल्ली सल्तनत की स्थापना कब हुई थी? आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 1206 ईस्वी। क्वेश्चन नंबर 28, तलवंडी किसका जन्म स्थान था? तलवंडी किसका जन्म स्थान था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B, Nanak, Guru Nanak.
क्वेश्चन 29, उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ किस संत ने शुरू किया? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A Ramanand. Question number 30, Megasthenes किस देश का रहने वाला था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए यूनान। क्वेश्चन 31, अफनासी निकितिन कौन था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी व्यापारी। क्वेश्चन नंबर 32, इब्न बतूता किस देश का यात्री था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A Morocco. Question 33, पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1510। Question number 34, English East India Company की स्थापना कब हुई? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1600 ईस्वी में। क्वेश्चन 35, उलगुलान विद्रोह का नेता कौन था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number D Birsa Munda. Option number thirty, question 36, Deccan दंगा आयोग कब गठित हुआ? दक्कन दंगा आयोग कब गठित हुआ? तो आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा स्टूडेंट्स? इसमें तो कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं है, क्योंकि आप याद रखिएगा कि 1876 में इस दक्कन दंगा आयोग का गठन किया गया था। तो 1876 आपका किसी ऑप्शन में नहीं है, लेकिन अगर 1876 को आप देखते हैं कि किस ऑप्शन से बहुत ज़्यादा क्लोज है, तो आपका ऑप्शन नंबर ए 1875 ही दिखता है, जो इससे बहुत ज़्यादा क्लोज है। तो इस केस में आप ऑप्शन ए कह सकते हैं, लेकिन एक्चुअल में ये कब बना था? 1876 में। तो इस तरह के क्वेश्चंस को आप, आ, छोड़ ही दें, क्योंकि आपको 100 क्वेश्चंस में, आ, सारे तो बनाने नहीं हैं, सिर्फ 50 क्वेश्चंस ही बनाने हैं। तो इस तरह के क्वेश्चंस जिसमें आपको कन्फ्यूज़न हो या जिसके ऑप्शंस आपको करेक्ट ना लगे तो उसे आप छोड़ सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 36 का करेक्ट आंसर आपका 1876 है, जो कि किसी ऑप्शन में नहीं है, तो इसे आप छोड़ ही दें तो बेहतर रहेगा। चलिए अब क्वेश्चन 37 देखते हैं। कॉर्नवालिस कोड कब बना? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, और आप, अ, इनमें <clears throat> आपने ये क्वेश्चंस पहले देखे भी हैं, अ, मैंने आपको बता रखा है पहले भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की सीरीज़ में, वीडियोस में बहुत सारे क्वेश्चंस आ चुके हैं इनमें से। तो 37 का आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ, सॉरी, सत्रह सौ तिरानवे।
क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, अस्थाई बंदोबस्त किसने लागू किया? अस्थाई बंदोबस्त किसने लागू किया? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कॉर्नवालिस ने। क्वेश्चन थर्टी नाइन, कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। क्यों? क्योंकि सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में, सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। तो सत्रह सौ चौहत्तर तो किसी ऑप्शन में नहीं है, इसलिए आपका करेक्ट ऑप्शन क्या हो गया? Option number D. Question number forty, Plassey का युद्ध कब हुआ? प्लासी का युद्ध कब हुआ? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, और आपको मैंने पहले ही बता रखा है। तो कब हुआ था प्लासी का युद्ध? सत्रह सौ सत्तावन। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा option D correct option. Question number forty one, Veer Kunwar Singh का जन्म कहाँ हुआ था? वीर कुंवर सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Option number A Jagdishpur. Question forty two, the great rebellion नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number B Ashok Mehta ने। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, लखनऊ से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बेगम हजरत महल ने। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और हम लोग पहले भी इस क्वेश्चन को देख चुके हैं। तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C Lord Canning. Question number forty five, Vasco da Gama Bharat कब आया? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चौदह सौ अंठानवे। क्वेश्चन फोर्टी सिक्स, कौन सा भारतीय नगर सात द्वीपों का नगर कहा जाता है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A Mumbai. Question number forty seven, gateway of India कहाँ स्थित है? आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A Bombay. Question forty eight, तीन कठिया पद्धति जुड़ी थी, और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नील की खेती से। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, उन्नीस सौ उन्नीस के भारत सरकार अधिनियम को कहा जाता है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number B Montagu Chelmsford अधिनियम।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, चौरी चौरा कांड कब हुआ? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1922। क्वेश्चन नंबर 51, स्वराज्य दल का गठन कब हुआ? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1923। क्वेश्चन नंबर 52, गांधी जी पेशे से क्या थे? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वकील। क्वेश्चन नंबर 53, शेरे पंजाब के नाम से किसे जाना जाता था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number B Lala Lajpat Rai. Question number 54, Congress के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित हुआ? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number B Lahore. Question number 55, द्वितीय विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1945। क्वेश्चन नंबर 56, पाकिस्तान शब्द के जन्मदाता कौन थे? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C Chaudhary Rahmat Ali. 57, question number 57, स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C, C Rajagopalachari. Question 58, भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number B Rajendra Prasad. और ये सब हम लोग पहले पढ़ चुके हैं स्टूडेंट्स, आपने देखा है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर 59, भारत का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन हो गया। तो आपका कौन सा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा? Option number A Sardar Patel. Question number 60, राष्ट्रीय गान किसने लिखा था? राष्ट्रीय गान किसने लिखा था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Option number B Rabindranath Tagore. Question number 61, Harappa सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A Mohenjodaro. Question number 62, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के पहले डायरेक्टर जनरल कौन थे? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A, A Cunningham. Question number 63, Harappa सभ्यता में अग्निकुंड कहाँ पाई गई है? तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन में तो आपका क्वेश्चन ऑप्शन ए कालीबंगन यहाँ भी पाई गई थी और ऑप्शन बी लोथल यहाँ भी पाई गई थी, तो आपके दोनों ऑप्शंस करेक्ट हैं। तो इस तरह के क्वेश्चंस को आप इग्नोर ही कर देंगे, छोड़ देंगे, क्योंकि आपको हंड्रेड में सिर्फ फिफ्टी ही बनाने हैं। ये बहुत बड़ा सपोर्ट है आपके साथ कि आपको सारे क्वेश्चंस नहीं बनाने हैं, तो आप क्वेश्चन इस तरह के क्वेश्चंस को जिसमें आपको कन्फ्यूज़न हो या more than one answer correct दिख रहा है, तो ऐसे क्वेश्चंस को आप छोड़ देंगे, क्योंकि आपको 50 क्वेश्चंस आप छोड़ भी देते हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। क्वेश्चन नंबर 64, मालवकी मालविका मालविका गिरिमित्र किसकी रचना है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Option number A Kalidas, sorry option number A Kalidas. Question number 65, question 65, Prayag Prashasti स्तंभ अभिलेख किस लिपि में है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number B Brahmi. Question number 66, Anguttara Nikaya किसका धर्म ग्रंथ है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बौद्ध। क्वेश्चन नंबर 67, धम्म महामात्रों को किसने नियुक्त किया? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number B Ashoka. Question 68, Jivaka Vaidya किस वंश के काल में थे? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हर्यक वंश। क्वेश्चन 69, किस शिलालेख से हमें अशोक द्वारा कलिंग विजय का पता चलता है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तेरहवें। क्वेश्चन नंबर 70, मनुस्मृति में कितने प्रकार के विवाहों की चर्चा की गई है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आठ। Question number 71, doctor Bhimrao Ambedkar ने किस धर्म को अपनाया था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बौद्ध धर्म। क्वेश्चन नंबर 72, पुराणों की संख्या कितनी है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अठारह। क्वेश्चन नंबर 73, अकबरनामा कितने खंडों में विभाजित है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तीन। क्वेश्चन नंबर 74, आईने अकबरी मूलतः किस भाषा में लिखी गई है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number B Farsi. Question number 75, Sher Shah Suri ने 1540 ईस्वी में किसे परास्त किया? किसे परास्त किया? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C Humayun.
क्वेश्चन नंबर 76, अकबर को किस वर्ष बादशाह घोषित किया गया? अकबर को किस वर्ष बादशाह घोषित किया गया? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1556। क्वेश्चन नंबर 77, खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C Guru Gobind Singh. Question number 78, Talikota का युद्ध कब हुआ था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1565। क्वेश्चन नंबर 79, विट्ठल मंदिर का निर्माण किस शासक के काल में प्रारंभ हुआ? किस शासक के काल में प्रारंभ हुआ? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी देवराय द्वितीय। क्वेश्चन नंबर 80, लिंगायत आंदोलन की स्थापना किसने की? लिंगायत आंदोलन की स्थापना किसने की? आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A Basavanna. Question number 81, Francis Bernier किस शासक के काल में आया था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number D Aurangzeb. Question number 82, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की पूर्व निर्धारित तिथि क्या थी? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 31 मई अठारह सौ सत्तावन। क्वेश्चन नंबर 83, तात्या टोपे को फांसी कब दी गई? तात्या टोपे को फांसी कब दी गई? तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी 18 अप्रैल अठारह सौ उनसठ। क्वेश्चन नंबर 84, झोकन बाग हत्याकांड कहाँ हुआ? झोकन बाग हत्याकांड कहाँ हुआ? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A Jhansi. Question number 85, Khera Satyagraha कब हुआ था? खेरा सत्याग्रह कब हुआ था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1918। क्वेश्चन नंबर 86, पुर्तगालियों ने गोवा में किस वर्ष अपना व्यापारिक केंद्र स्थापित किया? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1510। क्वेश्चन नंबर 87, लॉर्ड वेलेस्ले भारत के गवर्नर जनरल बनकर कब आए? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सत्रह सौ अंठानवे।
क्वेश्चन नंबर 88, गांधी जी की प्रारंभिक शिक्षा कहाँ हुई थी? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A Porbandar. Question number 89, कृषि में तीन कठिया पद्धति कहाँ लागू थी? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number D Champaran. Option number D Champaran. Question number 90, Sevres की संधि किसके बीच हुई थी? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ब्रिटेन एवं तुर्की। क्वेश्चन नंबर 91, साबरमती से डांडी की यात्रा गांधी जी ने कितने दिन में की? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 24 दिन। क्वेश्चन नंबर 92, कितने गोलमेज सम्मेलन हुए थे? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B 3। Question number 93, Bharat को प्रांतीय स्वायत्तता किस अधिनियम से प्राप्त हुआ? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1935 का अधिनियम। क्वेश्चन नंबर 94, करो या मरो का नारा किसने दिया? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number D Mahatma Gandhi. Question number 95, 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ हुई थी? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C Dhaka. Question number 96, भारतीय संविधान कब लागू किया गया था? कब लागू किया गया था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 26 जनवरी 1950। यहाँ पे आपको ख्याल देना है कि कब लागू किया गया था पूछ रहा है या कब बनकर तैयार हुआ था। तो लागू हुआ 26 जनवरी 1950 और बनकर कब तैयार हुआ था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में। तो हमें ये ज़रूर देख लेना है कि लागू किया गया पूछ रहा है या कब बनकर तैयार हुआ। क्वेश्चन नंबर 97, विक्टोरिया टर्मिनस किस शैली की इमारत है? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नव गॉथिक शैली। क्वेश्चन नंबर 98, लॉटरी कमेटी का गठन कब किया गया? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1817।
क्वेश्चन नंबर 99, गुरुदेव की उपाधि किसे दी गई थी? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C, Rabindranath Tagore. Question number 100, Congress का विभाजन किस अधिवेशन में हुआ? तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C, option number C Surat, 1907 में सूरत, 1907 में सूरत अधिवेशन में। तो स्टूडेंट्स ये थे, अ, अ, बिहार बोर्ड के द्वारा जारी किए गए ऑफिशियल मॉडल पेपर के 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, जिसमें आपको सिर्फ 50 क्वेश्चन ही सॉल्व करने थे। ये सारे क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, आप इन्हें याद कर लें, पहले याद कर लें, लेकिन सिर्फ इन्हीं क्वेश्चंस पे आपको, अ, डिपेंड नहीं रहना है। जिस तरह आप अपनी तैयारी कर रहे हैं, आप तैयारी करते रहें, हाँ, इसे भी याद रखें। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नए वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, थैंक यू।